श्वागत है आपका अभेर ओनलेर क्लास में और आज के इस क्लास में हम लोगों डबलो बीसी के विशे में पढ़ने वारे हैं पिछले दिन की क्लास में हम लोगों में आर्बीसी के विशे में पढ़ा था मैंने आपको पताया अचा कि RPC यह WBC, दोनों ही रख्त के एक ठोश भाग होते हैं तो आज हम WBC के उसे में जानेंगे WBC जिसका फुर्फॉम होता है White Blood Corsors फिन्देविस को कहते है स्वेत रख्त कोशिका और जिसका साइंटिसिक में होता है Leukocyte जो कि हमारे रख्त का एक बहुत ही महत्पण हिशा होता है इसके आप तही अगरहन देखे तो यहां अन्यमित अकार का होता है और 8-20μm तक कि इसकी लंबाई होती है अन्यमित होता है कर्मित आपने देखा RPC गोलाकार कांके रोपना होता है जबकि यह अन्यमित अकार की है और इसकी जो शाइज है वो है 8-20μm तक का संख्या देखे हम तो संख्या यह RPC की तुल्णा में काफी कम है जहां RPC प्रती मिलिमिटर ट्यूब में मेर मेर में 5 सारे 5 मिलियर पाई जाते थे वही इसकी संख्या किसकी WPC की संख्या काफी प्राव है जो की 6,000-10,000 है आप देख रहे हैं कि इस WPC की संख्या 6,000-10,000 है पर मिलिमिटर क्यूब है अगर हम तुल्णा करें कि एक मतलब RPC के रहा तुल्णा को मिलिमिटर कोड क्या रहा है तो 6,000-10,000 जब रहे हैं तो एक WPC रह रहा है काफी कमशन क्या है किसकी तुल्णा में RPC तुल्णा में जहां 6,000-10,000 वहां में एक WPC होता है देखें, आगे मैं आपको बताना चाहते हैं कि स्वेत रग्त कोशिगा को क्यों कहा जाता है चुकि यह रंग ही होता है इसमें कोई रंध नहीं होता है जैसे कि आपने ला रंध कोशिगा पढ़ा था कि हमोग्लोबी में उपस्तित फेरस के काणिसका रंग होता है पर अंतर स्वेत रंध कोशिगा में हमोग्लोबी पाया नहीं जाता है तो उसका कोई रंग नहीं होता है जिशकान नहीं होता है जिशकान नहीं से स्वेत रंध कोशिगा कहते है किस काहते हैं यह रंगईहीन है रंगईहीन क्यों हो और ऑपनी रंगईहीन हो को जा यहाँक है तो यह रेज बन्जम्न मेरों में इसका निर्वाड होता है इसका प्रोडक्शन वहां पे रहा भुनता है ग्रैनुलोशाइड जिसमें कड़ पाया जाते हैं उसको ग्रैनुलोशाइड और जिसमें कड़ नहीं पाया जाते हैं उसे और ग्रैनुलोशाइड कहते हैं आगे मैंने लिखा है कि इसमें हीमोगलोबीन क्या होता है अनुपस्तित होता है मैंने आपको बताया है कि इसमें मुझा मेन बस्तिक नहीं रहता है, इसलिए यह कैसा होता है, गंदीजीन की होता है, ठीक है, मैंने आपको बताया है नगलमिशी क्या है, इसके अग्रती कैशी है, अपार कैशा है, संख्य कितना होता है, आर्बिशी कितना में कितना होता है, यह कहां बनता है कितने तरीकी का पलुटा है और आगे हम लिि देख रहे हैं यह कारय क्या करता है तो यह कार क्या क्या करता है मैंने अब उसकल बताया था कि आरबी चिङया और वसी जंग को उस फरीड के अन एक फिर लेकर दुशरे से वा पहुंजाने का आपता है जब कि WBC क्या रख करता है तो WBC जितने भी बाहर से जिवाड़ों हमारे सरील में आते हैं उन्हीं जिवाड़ों को नस्ट करने कारे करता है यानि ये एक एंटिवाड़ों की तरह कारे करता है जो कि लिंफोसाइड पाय जाता है क्यों ऐसा करता है क्योंकि WBC में पाय जाता है जो कि बाहर से आने वाले जिवाड़ों को नस्ट करने का कारे करता है तो इसका में बहुत इंपॉर्टर रोल है कि नहीं जहां आगिसी ब्लड के सांथ ऑफीजन को प्रवाद करता है एक असां से दूसर सां पर ले जाने का काम करता है वहीं पे WBC क्या कर रहा है कि हमें बहुत सांस अंडर ले रहा है तो बहुत सारे जिवाड़ों को तल्जारस है उन्हीं जिवाड़ों को माहने का रहे करता है एक बश्विट से में WBC के बिश्यम बता दो WBC इसका फोर्वाइब नड कॉशल्स है हिंदी में स्वेजर्ट रख कोशिका और इसका सांट मुझूद रहते हैं जबकि आपने पढ़ा था कि आप इसकी में खेंडर नहीं रहता है और इसकी अकार के बात करें तो आट से बीस माइक्रोमीटर का होता है इसकी संग्या करीब 6,000 से 10,000 पर मिलिमीटर क्यों होती है जहां पर आप इस इतने जादा संख्रा में पांस वहीं पर यह क्या है? 6,000 से 10,000 हैं अगर हम देखने तो इसकी तुलना करने पर आपीसी से हम पाते हैं कि जहां 6 सा आपीसी रहते हैं वहाँ पर एक डवली बीसी पस्तित होता है इसका प्रोडक्शन रेट बॉन मेरों में होता है और यह दो तरीके के होते हैं यह स्वेक क्यों होता है इसमें हीमोकलमिल वर्णक नहीं पाया जाता है जिस कारगया रंदहीन होता है और यह स्वेक कोशिटा पहते हैं इसका कारग क्या होता है तो यह जिवाड़ों को जो बाहर से जिवाड़ों होंगा सांस की दोरा जो शांक लेरे तो आ रहे हैं उन्ह झाल झाल